दोस्तों, आज का ये जो उत्सव है, ये बसंत का उत्सव है और भाई बनज ने और फारूक भाई ने और शोभा जी ने और सबने, सब इतने अच्छे गीतकार, इतने अच्छे दोहा लिखने वाले, इतने काम करने वाले लोग हैं। मुझे अच्छा लग रहा है कि आप लोगों के साथ बहुत दिनों के बाद मैं अपनी कविताओं को फिर से शेयर कर रहा हूँ। अभी अभी ताज़ा दो शेयर हुए हैं, पहले वो बता दूँ, चूँकि जिस हवाले से आज ये समारोह आयोजित किया जा रहा है, मैं कहता हूँ कि कि मैं नहीं चाहता हूँ मस्जिद या शिवाला हो जाऊँ। मैं नहीं चाहता हूँ मस्जिद या शिवाला हो जाऊँ, बस तेरे नाम का एक चाहने वाला हो जाऊँ। मैं नहीं चाहता हूँ मस्जिद या शिवाला हो जाऊँ, बस तेरे नाम का एक चाहने वाला हो जाऊँ, अपने शब्दों से ज़माने का उजाला हो जाऊँ, अपने शब्दों से ज़माने का उजाला हो जाऊँ और लेखनी मुझको भी ऐसी दे निराला हो जाऊँ। अपने शब्दों से ज़माने का उजाला हो जाऊँ, लेखनी ऐसी दे मुझे कि निराला हो जाऊँ। जिन लोगों को आज हम याद कर रहे हैं दोस्तों, ये साहित्य के वो पुरोधा लोग हैं जिनके कलम में वो जादू है, जिनकी कलम के लफ्ज़ों को चुरा कर हमने लिखना और पढ़ना सीखा है। और लोकेश जी ने सही कहा है कि जो बसंत का पर्व है, ये प्रेम का पर्व है, दरअसल में इश्क का पर्व है, चाहत का पर्व है, उल्फत का पर्व है। और ये प्रेम, इश्क, चाहत किसी धर्म, मजहब, जाति, समुदाय, संप्रदाय के लिए नहीं है, पूरी दुनिया के लिए है। इसलिए मैं कहता हूँ कि एक गीत की पंक्तियाँ पुरानी याद आई, लोकेश जी का सुना हुआ है कि कई बार सोचा है मैंने तुम पर कोई गीत लिखूं, कई बार सोचा है मैंने तुम पर कोई गीत लिखूं, सांस सांस में तुम्हें रचा लूं, मैं तुमको मनमीत लिखूं। सांस सांस में तुम्हें रचा लूं, मैं तुमको मनमीत लिखूं। मैं तो केवल शिल्पी ठहरा, शब्दों की छैनी हो तुम, तुम्हें प्रेरणा लिखूं हृदय की या जीवन संगीत लिखूं। ये जो गीत है, ये गीत दरअसल में जीवन का संगीत है। कविता गीत में ही छुपी पड़ी है। और कथा याद आने लगा है कि पगडंडियों की गोद में खोली थी जिसने आंख, वो दास्तान सो गई बरगद की छाँव में, वो शहनाइयों के शोर में दम तोड़ता हुआ एक गीत जा रहा है किसी और गांव में।
पगडंडियों की गोद में खोली थी जिसने आंख, वो दास्तान सो गई बरगद की छाँव में। शहनाइयों के शोर में दम तोड़ता हुआ एक गीत जा रहा है किसी और गांव में। आज ये जो काव्य संगोष्ठी हो रही है, बहुत समृद्ध काव्य गोष्ठी हो रही है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक और कथा मुझे याद आने लगा कि हर घड़ी हर वक्त तेरा नाम ही जपता है ये, हर घड़ी हर वक्त तेरा नाम ही जपता है ये, गो के मेरा मन नहीं मनकों की माला हो गया। हर घड़ी हर वक्त तेरा नाम ही जपता है ये, गो के मेरा मन नहीं मनकों की माला हो गया। मुझको क्या मालूम पूजा किसको कहते हैं ये लोग, तुमको देखा सर झुका डाला शिवाला हो गया। शुक्रिया दोस्तों, आप इतनी तन्मयता से, इतनी मोहब्बतों से सुन रहे हैं। वैसे तो चूंकि मेरे बहुत से कवि साथियों ने कहा है कि आप लोग बोले तो पता चले, आप तालियां बजाएं तो पता चले, आप कहें तो पता चले। मुझे पता चले ना चले का कोई पता नहीं चलता, क्योंकि मैं रेडियो का आदमी हूँ। <laughs> आप कुछ कहें न कहें, बोले न बोले, लेकिन बाकी सब कुछ आपका जो जज्बा है वो मुझ तक पहुंचता रहता है, बरसों से पहुंचता रहता है। जो गीत मैंने लिखे हैं वो चूड़ी चढ़े लोकप्रिय गीतकार हमारे दोस्त हैं महेंद्र भानावत, उन्होंने एक मेरा इंटरव्यू लिया था, उनका ये टाइटल है। आज लोकेश जी ने बहुत पुरानी बात को फिर से ताज़ा किया है। चूड़ी बाजा किसी ज़माने में बजता था, उस एच एम वी के लिए मैंने गीत लिखे थे। और ये गीत लिखते लिखते कब मैं कुरान शरीफ का राजस्थानी में अनुवाद करने वाला पहला व्यक्ति बन गया, कब मैं गीतांजलि का अनुवाद करने वाला, दोहो शैली में कहने वाला पहला व्यक्ति बन गया, इंजन की सीटी लिखता लिखता कब मैं इस अध्यात्म की तरफ बढ़ गया, मुझे कुछ पता ही नहीं चला। दरअसल यही बसंत का अर्थ है कि आपके जीवन में हमेशा प्रेम जागृत रहे। प्रेम है तो बसंत है, और अगर प्रेम नहीं है तो जीवन का बस अंत है। ये बसंत है। तो मैं ये कहता हूं कि प्यार के मंजर सलोने सामने आए कई, देखते ही देखते आंखों से ओझल हो गए। प्यार के मंजर सलोने सामने आए कई, देखते ही देखते आंखों से ओझल हो गए। अब ये, अब मेरी पलकों पे आकर ये ठहरते ही नहीं, Aansuon Mein Bheeg Kar Sab Khwab Bojhal Ho Gaye. देखिए प्रेम कहाँ से कहाँ तक आ रहा, प्रेम कहाँ से बोल रहा है, प्रेम की क्या क्या दशाएं बन रही हैं, क्या तरह वो अनुभूति कर रहा है। एक दोहा और याद आया, भाई बनज ने दोहा सुनाया तो मुझे एक प्रेम का दोहा याद आने लगा। आप महसूस कीजिएगा, अनुभूत कीजिएगा इस दोहे को। कहता हूँ, अब तरन्नुम में तो बनज ने सुना ही दिया, मैं वैसे ही पढ़ रहा हूँ कि एक दोहा याद ये आने लगा मुझे कि कि वो तो कब के जा चुके, अपना रूप निखार। दोहा देखिएगा दोस्तों, वो तो कब के जा चुके, अपना रूप निखार। अब तक इस एहसास को दर्पण रहा निहार। वो तो कब के जा चुके। शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया। वो तो कब के जा चुके, अपना रूप निखार। अब तक इस एहसास को दर्पण रहा निहार। संबंधों पर भी एक प्रेम होता है, हर संबंध में प्रेम ही बसा हुआ है, चाहे कोई भी रिलेशन हो। उस संबंध का एक दोहा याद आया, लोकेश जी नज़र करता हूँ कि कि चंदन जैसे चाहिए आपस में संबंध, चंदन जैसे चाहिए आपस में संबंध, सूख जाए चंदन मगर बाकी रहे सुगंध, सूख जाए चंदन मगर बाकी रहे सुगंध। दोस्तों, इस देश की तहजीब देखिए, इस देश की कल्चर देखिए, इस देश का वो अंदाज़ देखिए जिसमें हम लोग इस मिलीजुली तहजीब को, जिस इशारे को भाई लोकेश जी बहुत देर से हमें बता रहे हैं, ये मिलीजुली तहजीब ही है जिसने हिंदुस्तान को ज़िंदा रखा है। इस मिलीजुली तहजीब, जिस देश में अब्दुल कादिर बदायूनी रामायण का फारसी में अनुवाद करते हों, जिस देश में महाभारत का फैज़ी रज़मनामा के नाम से अनुवाद करते हों, जिस देश में डॉक्टर इकबाल कहते हों कि है राम के वजूद पर हिंदुस्तान को नाज, अहले नज़र समझते हैं उनको इमाम हिंद, उस देश में इकराम राजस्थानी कहता है कि जुड़ा इस देश की माटी से मेरा नाम रहता है, जुड़ा इस देश की माटी से मेरा नाम रहता है, ये धरती राम की है, इसमें ही इकराम रहता है। ये धरती राम की है, इसमें ही इकराम रहता है। तो इस, ये भी ये है असली बसंत, जब हम आपस में प्यार करेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे। अभी भी आपने आधुनिक रसखान का जिक्र किया दोस्तों, ये वो आधुनिक रसखान की बात कर रहे हैं जब मुझे खिताब मिला था, और कह रहे हैं कि जिस रसखान ने भगवान कृष्ण पर जो कुछ लिखा वो इतना अमर लिखा। और ये बात मेरे ख्याल से हमारे भाई सर्वेश भट्ट यहाँ बैठे हैं, उन्होंने सबसे पहले इस बात को इंगित भी किया कि साहब आप रसखान हैं, और मैंने उस कलम को अपनाया, उस कलम को साथ में लेकर लिखना शुरू किया और उसको आगे तक निभाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों, एक सवैया आज इस मंच से मैं समर्पित करता हूँ कि ज़ात से सैयद था लेकिन नाम से रसखान था, जात से सैयद था लेकिन नाम से रसखान था, कृष्ण भक्ति में ही उसकी जिंदगी का ध्यान था। सब सवैये कृष्ण के चरणों में अर्पित कर गया, उसके मन के वृंदावन में पूरा हिंदुस्तान था। तो ये मन के वृंदावन में पूरा हिंदुस्तान रचने वाले हम लोग आज इस बसंत के उत्सव को मना रहे हैं। मेरे ख्याल से इससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती है। एक गीत की दो पंक्तियां याद आ गई जिसको लोकेश जी बार बार, इससे पहले कि वो खुद कहें मैं खुद सुना दूं वो गीत। मैं ये <laughs> क्योंकि मैं ये जो नहीं कहते हैं वो भी जानता हूँ, समझता हूँ, और जो ये कहते हैं बस उसे नहीं समझता हूँ। तो मैं कहता हूँ कि मेरा मन उसे प्यार करता रहा, मेरा मन उसे प्यार करता रहा, वो मन का भी व्यापार करता रहा। मेरा मन उसे प्यार करता रहा, वो मन का भी व्यापार करता रहा। आज के समाज को, संदर्भ को, सारे माहौल को देखिएगा दोस्तों कि सदा हंस के झुक के गले जो मिला, सदा हंस के झुक के गले जो मिला, वही वार पर वार करता रहा, वो मन का भी व्यापार करता रहा। एक शेर पूरी सदियों का सफर तय कर रहा है, इसमें देखिएगा कि मेरे साथ तुमने भी वो ही किया, मेरे साथ तुमने भी वो ही किया, जो सदियों से संसार करता रहा, जो सदियों से संसार करता रहा, वो मन का भी व्यापार करता। एक मुक्तक और याद आने लगा दोस्तों, सुनाता हूँ कि हमें अपने ही अंदर एक नया सूरज उगाना है, हमें अपने ही अंदर एक नया सूरज उगाना है, अंधेरा दूर करने के लिए जुगनू नहीं बिकते। हमें अपने ही अंदर एक नया सूरज उगाना है, अंधेरा दूर करने के लिए जुगनू नहीं बिकते। और यह बाजार दुनिया का चलन इसका निराला है, यहाँ पर खून बिकता है मगर आंसू नहीं बिकते। यह बाजार दुनिया का चलन इसका निराला है, यहाँ पर खून बिकता है मगर आंसू नहीं बिकते। तो दोस्तों इस काव्य गोष्ठी में इत...
वो सुनाओ यार, काली बात भी सुनाओ।
काली बादली काली बादली। संदेश।
देखिए, लोकेश जी के पास मेरे लिए फरमाइशों का ख़जाना भरा पड़ा है। अब एक बहुत गंभीर गीत का जिक्र कर रहे हैं। ये उस गीत का जिक्र कर रहे हैं जब हम एक फ़िल्म बना रहे थे लोकेश जी के साथ में। ये उसके निर्माता थे, राजेश सेठ उसके निर्देशक थे और इत्तेफाक से मैं इनका गीतकार और संगीतकार था और मैंने वो गीत लिखे। जब हमने एक एक दर्द भरा गीत वहाँ रिकॉर्ड किया बम्बई में, उस गीत की घटना बताता हूँ कि एक बहन अपने भाई की प्रतीक्षा कर रही है रक्षाबंधन के त्यौहार के दिन। जब मैंने वो फिल्मी जो सिंगर थी लड़की से उसको गीत गवाया, आप यकीन मानिए उस गीत को गवाते वक्त वो लड़की सुबकियाँ भर कर के रोने लगी और बहुत कहने लगी, सर इतना इससे ज़्यादा मुझसे भावनाएं नहीं आएंगी। भाई की प्रतीक्षा में एक गीत हो रहा है। भाई लोकेश जी को मैं बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ। एक बहुत अच्छी फिल्म ही बनाना चाहते थे लेकिन वो संयोग से वो पूरी नहीं हो सकी, लेकिन वो गीत अमर गीत है और आज भी समाज में गाया जाता है। बहुत से गाने वाले लोग गा रहे हैं। वैसे तो काली बादली को यहाँ बहुत से लोगों ने डिपिक्ट किया, हिंदी में भी, राजस्थानी में भी, उर्दू में भी, सब उसमें आता है। और मैं तीनों ज़बानों में लिखता हूँ। ख़ास तौर से मैं लिखता हूँ कि हिंदी, उर्दू, राजस्थानी की मैं पावन गंगा हूँ। हिंदी, उर्दू, राजस्थानी की मैं पावन गंगा हूँ और कभी कभी तो लगता है मैं खुद ही एक तिरंगा हूँ। तो वो राजस्थानी भाषा का जो गीत है उसको मैं आपको ज़्यादा नहीं, केवल एक मुखड़ा और अंतरा सुनाऊंगा। देखिए, एक बहन अपने भाई की प्रतीक्षा कर रही है। दोहा यह है कि रुक जा काली बादली जाए रही परदेस। बनस दोहा देखिए, रुक जा काली बादली जाए रही परदेस, बीरो भी मिलसी बठे यो दीजे संदेश। और वो संदेश दिया, इसकी धुन मैंने बनाई। बहुत अच्छे म्यूजिक के लोगों ने उस पर अपनी संगति दी। वहाँ कहता हूँ कि ख़ासतौर से ये महिलाओं के लिए, लेडीज़ के लिए, बहनों के लिए, माताओं के नाम से ये गीत मैं उनको समर्पित करना चाहता हूँ जिनके दिल में वो ममता है, वो दुलार है, वो प्यार है, वो स्नेह है। एक बहन किस तरह प्रतीक्षा करती है वो देखिएगा कि संदेशो म्हारा बीरान दीजे काली बादली, संदेशो म्हारा बीरान दीजे काली बादली, थारो काई बिगड़े लो बाली बादली। देखिए बाली राजस्थानी भाषा के जब आप अंचल में जाएंगे तो सहेलियां, सखियां, ए बाली ए बाली, सथ सखियों को, साथिनों को कहती हैं। थारो काई बिगड़े लो बाली बादली, संदेशो मारा बीरा न दीजे काली बादली। अंतरा देखिए कि दूर बसो है जामण जायो, दूर बसो है जामण जायो, बरस हुआ पाछो नहीं आयो। दूर बसो है जामण जायो, बरस हुआ पाछो नहीं आयो। थारे सागे चालू पाली पाली बादली, पैदल पैदल भागूंगी तेरे साथ, तू मुझे वहां लेके चल। थारे सागे चालू पाली पाली बादली, संदेशो मारा बीरा न दीजे काली बादली। एक अंतरा और देखिए इसका। हाँ, भाई का नाम उस पर एक ती, तीसरा अंतरा फिर मुझे लिखना पड़ा खासतौर से उसके गीत को सबसाइड करने के लिए। वो लेडीज बहुत रोने लगी, तो मैंने कहा तू रेस्ट कर ले, तेरे लिए एक भाई का अंतरा भी लिखता हूँ, मैं मेल वॉइस को गवाऊंगा इसको। पहले वो महिला का बोल सुनो कि कि भाई बिना सब लागे फीको, भाई बिना सब लागे फीको, कुण के करूं चंदन कोटी को, कुण के करूं चंदन कोटी को। अब तो आंसूड़ा से भर गई थाली बादली। उस बहन की थाली आंसू से भर गई है जिसमें वो भाई की रक्षा का प्रण ले रही है। अब तो आंसूड़ा से भर गई थाली बादली, संदेशो मारा बीरा न दीजे काली बादली। यही हम इसको कट करते हैं गीत को, और फौरन एक नया अंतरा मैंने लिखा, तैयार किया, म्यूजिक पर ढाला, और भाई का एक कट सीन बना रहे हैं और कहते हैं कि आज मन कुण याद करो है, आज मन कुण याद करो है, कुण के नैना नीर भर्यो है। आज मन कुण याद करो है, कुण के नैना नीर भर्यो है। गोखा बैठी रोवे छे मारी लाडली, नई पीढ़ी तो शायद गोखों में इसमें शब्द कम समझेगी, धीरे धीरे सब समझ में आएगा, शब्द आएंगे समझ। गोखा बैठी रोवे छे म्हारी लाडली, संदेशो म्हारी बैणा न दीजे काली बादली, संदेशो म्हारी बैणा न दीजे काली बादली। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू, बहुत धन्यवाद।
Thank you Ikram भाई।
थैंक यू भाई।